हेलो, इस वीडियो में हम Home Tab के Editing ग्रुप में find and select के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जानेंगे go to special के बारे में। हम यहाँ पे गो टू को जानते हैं कि गो टू क्या होता है। गो टू का मतलब ये होता है, जैसे यहाँ पे हमने क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ये गो टू डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। go to special में क्या होता है, अगर हम किसी भी सेल में जाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे रेफरेंस पे यहाँ पे भरेंगे सेल नेम। जैसे हमने यहाँ पे ई फाइव किया, ई फाइव लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ई फाइव पे ये यहाँ पे चले जाएंगे, ये ई कॉलम और ये फाइव रो। इस तरह से हम go to special में चाहे वो टेक्स्ट है चाहे वो नंबर है, हम किसी भी सेल में जा सकते हैं। इसके बाद आगे करेंगे go to special. तो go to special को करने के तीन मेथड है। एक तो हम यहाँ से जा सकते हैं, यहाँ पे find and select के मोर बटन पे और यहाँ पे go to special यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये go to special यहाँ से ओपन हो जाएगा। दूसरा मेथड हम करेंगे कीबोर्ड की shortcut keys control plus G press करेंगे। ये देखो कंट्रोल प्लस जी प्रेस की तो ये go to special dialog box यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तीसरा मेथड हम करेंगे कीबोर्ड की फंक्शन कीज़ एफ फाइव, ये देखो एफ फाइव फंक्शन की हमने प्रेस की तो यहाँ पे go to special ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो ये कोई भी मेथड हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं go to special को ओपन करने के लिए। यहाँ पे इसको बंद करते हैं, ये बंद की। बंद करने के बाद हम यहाँ पे go to special को ओपन करेंगे। यहाँ पे find and select के मोर बटन पे जाएंगे, go to special. Go to special पे क्लिक करने के बाद go to special dialog box यहाँ पे आ जाएगा। इसमें इस वीडियो में हम कमेंट्स के बारे में सीखेंगे, कॉन्स्टेंट्स के बारे में सीखेंगे, फार्मूलाज के बारे में सीखेंगे, ब्लैंक्स के बारे में सीखेंगे, करंट रीजन के बारे में सीखेंगे, करंट एरे के बारे में और ऑब्जेक्ट्स के बारे में सीखेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ पे कमेंट्स के बारे में सीखेंगे। तो कमेंट्स क्या होता है, excel शीट में अगर हमने कमेंट्स लगाए हुए हैं तो जब हम यहाँ पे कमेंट पे क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो जहाँ जहाँ पे हमने कमेंट लगाए हुए हैं वो एरिया हाईलाइट हो जाएगा। तो इसको देखने के लिए हम क्या करेंगे, पहले कमेंट लगाएंगे तो इसको यहाँ से बंद करेंगे। पहले बंद करने के बाद हम यहाँ पे कमेंट लगाएंगे। सपोज करो हमने यहाँ पे, जैसे यहाँ पे सैलरी ये हमने यहाँ पे कमेंट लगाने हैं। फर्स्ट यहाँ पे कमेंट लगा दिया हमने, तो कमेंट लगाने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे इंसर्ट कमेंट। इंसर्ट कमेंट के बाद यहाँ पे कमेंट लिखेंगे, जैसे अमित सैलरी ये लिखा, ये कमेंट यहाँ पे लगा दिया, ये कमेंट यहाँ पे लगा देते हैं। यहाँ पे राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद इंसर्ट कमेंट पे गए। इंसर्ट कमेंट पे जाने के बाद यहाँ पे धर्मपाल सैलरी ये लिखा, ये कमेंट लगा दिया। एक कमेंट और लगाएंगे, यहाँ पे कमेंट लगाएंगे। राइट क्लिक किया, इंसर्ट कमेंट पे गए, यहाँ पे लिखा बलवान सिंह, ये कमेंट हमने यहाँ पे लगा दिया। इसके बाद एक कमेंट और लगाया हमने यहाँ पे, इंसर्ट कमेंट यहाँ पे लिखा, एक कमेंट हमने यहाँ पे लगा दिया विजय कुमार। तो सपोज़ करो हमने ये कमेंट लगाए हुए हैं, तो अब हम ये हाईलाइट करना चाहते हैं कि हमने कहाँ कहाँ पे कमेंट लगाए हुए हैं। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, go to special को ओपन करेंगे, यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे, go to special यहाँ पे क्लिक करेंगे। फर्स्ट ऑप्शन है वो है कमेंट्स का, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जहाँ जहाँ पे हमने कमेंट लगाए हुआ है वो यहाँ पे हाईलाइट हो गए। ये देखो, ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, तो वही एरिया हाईलाइट होगा जहाँ पे हमने कमेंट लगाए हुए हैं। इसके बाद ये कमेंट्स को इनको डिलीट करेंगे, इनको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद डिलीट करने के लिए राइट क्लिक किया, राइट क्लिक करने के बाद डिलीट कमेंट यहाँ पे क्लिक किया, ये देखो सभी कमेंट यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। इसके बाद फिर हम यहाँ पे find and select के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे go to special पे क्लिक करेंगे। इसके बाद है सेकंड है कॉन्स्टेंट्स। तो कॉन्स्टेंट्स में क्या होता है, जब हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो एरिया जहाँ पे हमने कोई भी फार्मूला नहीं लगाया हुआ है वो सिलेक्ट होके यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो कॉन्स्टेंट्स पे क्लिक किया, कॉन्स्टेंट्स पे क्लिक करने के बाद ये जो नीचे ऑप्शन है ये ओपन हो जाएंगे, जैसे नंबर है, टेक्स्ट है, लॉजिकल्स है, एरर्स है। तो यहाँ पे हम पहले को करेंगे, नंबर्स को करेंगे, कॉन्स्टेंट्स में नंबर्स को करेंगे, यहाँ पे इनको बंद कर देंगे। जैसे टेक्स्ट बंद कर दिया, लॉजिकल से इसको बंद कर दिया, एरर से इसको बंद कर दिया। कॉन्स्टेंट्स में हमने ये सभी को बंद कर दिया और यहाँ पे नंबर्स के ऊपर यहाँ पे चेक रखा। तो इससे क्या होगा, वो नंबर्स हाईलाइट होके आ जाएंगे जहाँ पे फार्मूला नहीं लगा हुआ है। तो यहाँ पे चेक करके रखेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास नंबर्स आ जाएंगे, लेकिन ये वो नंबर्स आएंगे, ये देखो सीरी नंबर, ये नंबर्स सभी आ गए, यहाँ पे सैलरी है, ये नंबर सभी आ गए, लेकिन ये वो नंबर है जहाँ पे कोई भी फार्मूला नहीं लगा हुआ है। इसके बाद फिर हम यहाँ पे जाएंगे, go to special पे जाएंगे। Go to special के बाद कॉन्स्टेंट्स में यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम नंबर्स को इसको अनचेक करेंगे और ये सभी अनचेक करेंगे। हम यहाँ पे टेक्स्ट को यहाँ पे चेक रहने देंगे। तो इससे क्या होगा, टेक्स्ट यहाँ पे आएगा जहाँ पे कोई भी फार्मूला नहीं लगा हुआ है। ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो टेक्स्ट एरिया हमारे पास यहाँ पे हाईलाइट होके आ गया है जहाँ पे कोई भी फार्मूला नहीं लगा हुआ है।
तो इसको भी हम हाईलाइट यहाँ से कर सकते हैं टेक्स्ट को। इसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे क्लिक किया, go to special पे गए। अगला जो है यहाँ पे कॉन्स्टेंट्स में यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे नंबर्स को भी बंद करेंगे, टेक्स्ट को भी बंद करेंगे और यहाँ पे लॉजिकल इसको रहने देंगे और एरर्स को भी बंद कर देंगे। ओके पे क्लिक करेंगे तो ये देखो यहाँ पे मैसेज आ रहा है कि नो सेल फाउंड। यहाँ पे कोई भी सेल फाउंड नहीं है क्योंकि यहाँ पे जो है ये फार्मूला लगा हुआ है। इसको यहाँ पे ओके करेंगे। इसके बाद फिर यहाँ पे find and select पे जाएंगे और यहाँ पे जाने के बाद go to special पे जाएंगे। यहाँ पे जो कॉन्स्टेंट्स में अगला है वो है एरर्स, तो इन सभी को अनचेक कर देंगे। ये सभी अनचेक किए, अनचेक करने के बाद यहाँ पे एरर्स को यहाँ पे चेक रखा। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ भी शो कर रहा है कि नो सेल्स वर फाउंड। यहाँ पे हमने फार्मूला लगाया हुआ है एरर्स में, तो यहाँ पे कोई भी सेल ये फाउंड करके नहीं ला रहा है। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया। लॉजिकल और एरर्स को देखने के लिए हम क्या करेंगे, ये जितना भी डेटा है इसकी कॉपी करेंगे। ये देखो सेलेक्ट किया इसको, ये सेलेक्ट किया सारा डेटा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे राइट क्लिक किया इसके ऊपर। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे कॉपी पे क्लिक करेंगे। ये कॉपी पे क्लिक किया, ये डेटा जितना भी है ये कॉपी हो जाएगा। कॉपी होने के बाद कहाँ पे कॉपी करना है, सपोज करो हमने ये इसको यहाँ पे कॉपी करना है। यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इसके बाद ये देखो नीचे दिया गया है पेस्ट स्पेशल, यहाँ पे क्लिक करेंगे। पेस्ट स्पेशल यहाँ पे क्लिक करने के बाद पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या है, हमने यहाँ पे फार्मूलाज को यहाँ पे नहीं लेना है, यहाँ पे हमने वैल्यूज़ को लेना है। वैल्यूज़ को ऊपर यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, इसको ओके पे क्लिक करेंगे। तो इससे क्या होगा, फार्मूला कॉपी नहीं होगा, ओनली वैल्यूज़ यहाँ पे कॉपी होंगी। ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो सारा डेटा यहाँ पे कॉपी हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो डेटा है यहाँ पे फार्मूला नहीं लगा हुआ है। ये देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे, जैसे बाउंस में यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे कोई फार्मूला नहीं लगा हुआ है। अगले पे क्लिक किया, यहाँ भी कोई फार्मूला नहीं लगा हुआ है। ये देखो अपर पे यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ भी कोई फार्मूला नहीं लगा हुआ है। लॉजिकल में यहाँ भी कोई फार्मूला नहीं लगा हुआ है। ये वैल्यूज़ यहाँ पे आ गई हैं। आने के बाद यहाँ पे कोई भी फार्मूला अब नहीं लगा हुआ है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे एरर्स को और लॉजिकल वैल्यूज़ को हाईलाइट करेंगे। तो ये हाईलाइट करने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे find and select के मोर बटन पे जाएंगे और यहाँ पे go to special पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे हम कॉन्स्टेंट्स पे क्लिक करेंगे। कॉन्स्टेंट्स पे क्लिक करने के बाद इन सभी को अनचेक करेंगे। जैसे ये नंबर्स को अनचेक किया, टेक्स्ट को अनचेक किया, लॉजिकल ये दिखना है, एरर्स को भी बंद किया।
तो लॉजिकल्स ये देखने के लिए हम क्या करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो लॉजिकल वैल्यू यहाँ पे हाईलाइट हो जाएंगी। तो इस तरह से हम इस लॉजिकल वैल्यूज़ को कॉन्स्टेंट्स में हाईलाइट कर सकते हैं। अगर हमने एरर्स वैल्यू को हाईलाइट करना है तो इसके लिए क्या करेंगे, फिर हम यहाँ पे जाएंगे मोर बटन पे और go to special. इसके बाद यहाँ पे go to special, यहाँ पे हम कॉन्स्टेंट्स पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे हम करेंगे एरर्स को हाईलाइट करेंगे। तो यहाँ पे एरर्स को चेक रखेंगे यहाँ पे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जो एरर्स वैल्यू है वो यहाँ पे हाईलाइट होके आ जाएंगी। तो इस तरह से अगर हमने कॉन्स्टेंट्स वैल्यू और लॉजिकल वैल्यू को हाईलाइट करना है तो हम इस प्रकार इसको हाईलाइट कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम इसको डिलीट कर देते हैं, ये जितना भी है इसको डिलीट किया। डिलीट करने के बाद हम ये यहाँ पे आएंगे। आने के बाद अब क्या करेंगे हम, फिर हम go to special के अगले ऑप्शन को करेंगे, फाइंड एंड सेलेक्ट के मोर बटन पे जाएंगे, go to special यहाँ पे जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पे फार्मूलाज पे यहाँ पे चेक करेंगे। चेक करने के बाद ये जितने भी हैं ये सभी यहाँ पे चेक हो जाएंगे। तो अब हम इनको एक एक करके यहाँ पे समझेंगे। यहाँ पे इसको सभी को अनचेक करेंगे। ये देखो टेक्स्ट को भी, लॉजिकल्स को भी और एरर्स को भी। तो यहाँ पे हमें फार्मूलाज के नंबर्स को इसको हमने चेक रखा, तो इससे क्या होगा, जहाँ पे हमने फार्मूला लगाया हुआ है और जो नंबर में लिखा हुआ है वो यहाँ पे हाईलाइट होके आ जाएगा। ये देखो इसको देखने के लिए हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद तो ये देखो नंबर्स यहाँ पे हाईलाइट होके आ जाएंगे, लेकिन नंबर्स वही आएंगे जहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है। यहाँ पे फार्मूला नहीं लगा हुआ है, ये नहीं हाईलाइट होके आए, यहाँ पे नहीं लगा हुआ है, ये भी हाईलाइट होके नहीं आया। तो यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है, ये यहाँ पे हाईलाइट होके आ जाएगा। तो इसको देखने के लिए कि फार्मूला लगा है कि नहीं, यहाँ पे क्लिक करेंगे 3600, तो ये देखो यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है। तो वही नंबर यहाँ पे हाईलाइट होके आगे जहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है। इसके बाद अगले को करेंगे, फिर हम यहाँ पे जाएंगे फाइंड एंड सेलेक्ट के मोर बटन पे और go to special फार्मूला पे जाएंगे और अब नंबर्स को इसको अनचेक करेंगे, लॉजिकल्स इसको अनचेक करेंगे, एरर्स इसको अनचेक करेंगे। हमने इन सभी को अनचेक कर दिया। यहाँ पे हमने टेक्स्ट को यहाँ पे चेक रखा, तो इससे क्या होगा, वो टेक्स्ट वैल्यू हाईलाइट होके आ जाएंगी जहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है। ये देखो इसको चेक करके रखा और ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये टेक्स्ट वैल्यू जहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है वो हाईलाइट होके यहाँ पे आ जाएंगी। तो ये देखने के लिए कि टेक्स्ट फार्मूला लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे टेक्स्ट फार्मूला लगा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे फाइंड एंड सेलेक्ट के मोर बटन पे क्लिक किया go to special पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे फार्मूला पे क्लिक करेंगे। अब क्या है, हमें फार्मूला में वो चाहिए जो कि लॉजिकल वैल्यू है, वो हाईलाइट होके आ जाए, तो इन सभी को हम अनचेक कर देंगे। ये देखो अनचेक किया, यहाँ पे लॉजिकल वैल्यूज़ इसको चेक रखा, तो इससे क्या होगा, जो लॉजिकल वैल्यूज़ होगी जिसमें फार्मूला लगा हुआ है तो वही वैल्यू हमारे पास हाईलाइट होके आ जाएंगी। ये देखो लॉजिकल वैल्यू यही आएंगी। यहाँ पे ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जो लॉजिकल वैल्यूज़ थी वही हमारे पास यहाँ पे हाईलाइट होके आ गई। तो ये देखने के लिए कि लॉजिकल फार्मूला लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ पे क्लिक किया लॉजिकल में ट्रू में, ये देखो लॉजिकल फार्मूला यहाँ पे लगा हुआ है, तो हमारे पास वही वैल्यू हाईलाइट होके आ गई जहाँ पे लॉजिकल फार्मूला लगा हुआ है। इसके बाद फिर हम अगले को करेंगे, फिर हम यहाँ पे go to special पे जाएंगे। जाने के बाद फिर हम यहाँ पे फार्मूला पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद अब हमें एरर्स वाली वैल्यू चाहिए, तो हम इन सभी को अनचेक कर देंगे। ये देखो सभी को अनचेक किया, यहाँ पे एरर्स को इनको चेक रखा, तो हमारे पास वही वैल्यू हाईलाइट होके आएंगी जहाँ पे एरर्स है। यहाँ पे चेक करके रखा, ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद तो ये देखो वो वैल्यू यहाँ पे आ गई जहाँ पे एरर्स है और जहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है, बाकी वैल्यू यहाँ पे हाईलाइट होके नहीं आई। तो इसको देखने के लिए कि एरर्स में यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये देखो फार्मूला लगा हुआ है, लेकिन ये जो फार्मूला लगा था ये गलत फार्मूला लगा था, क्योंकि हमने क्या किया था, ये बी टू इसको और प्लस किया था किसको, डी टू, ये डी टू इसको प्लस किया था, तो इसलिए इसने यहाँ पे एरर शो कर दी, क्योंकि ये टेक्स्ट है और ये नंबर्स है, तो इसलिए यहाँ पे इसने एरर शो कर दी। इसके बाद go to special के अगले ऑप्शन को समझने के लिए हम क्या करेंगे, शीट सेकंड को ओपन करेंगे, यहाँ पे ब्लैंक इस शीट को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद go to special पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद तो यहाँ पे ब्लैंक्स पे क्लिक करेंगे। तो जब हम ब्लैंक्स पे क्लिक करेंगे तो जो जो हमारी शीट में ब्लैंक सेल है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा। तो इसको देखने के लिए ब्लैंक पे क्लिक किया, ब्लैंक पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जो सेल यहाँ पे ब्लैंक थे वो यहाँ पे हाईलाइट हो गए। तो इस तरह से हम ये चेक कर सकते हैं कि excel शीट में कहाँ कहाँ पे सेल ब्लैंक पड़े हुए हैं। तो हम go to special में जाके ब्लैंक पे जाके उनको ढूंढ सकते हैं। इसके बाद हम go to special के अगले फंक्शन को करेंगे। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे अगली शीट करंट रीजन इसको ओपन करेंगे। ये करंट रीजन ये शीट यहाँ पे आ गई। सपोज करो ये छोटे छोटे यहाँ पे एरिया बने हुए हैं, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है। अब हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। सपोज करो हमने यहाँ पे क्लिक किया हुआ है।
और हमें पता नहीं है कि हमने कहाँ पे क्लिक किया हुआ है। तो इसको चेक करने के लिए हम क्या करेंगे, go to special पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद go to special पे जाएंगे। Go to special पे जाने के बाद अब हम ये चेक करना चाहते हैं कि हमने किस सेल के ऊपर क्लिक किया हुआ है, तो हम यहाँ पे करंट रीजन पे क्लिक करेंगे तो जो भी एरिया होगा वो सिलेक्ट हो जाएगा। ये देखो करंट रीजन यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो रीजन है यहाँ पे ये सिलेक्ट हो जाएगा। तो ये बता रहा है कि हमने यहाँ पे क्लिक किया था। सपोज करो हमने इस सेल के ऊपर क्लिक किया हुआ है, तो अब हम कैसे चेक करेंगे कि हमने कहाँ पे क्लिक किया हुआ है। फिर हम यहाँ पे जाएंगे, फाइंड एंड सेलेक्ट पे जाएंगे, इसके बाद go to special पे जाएंगे। Go to special पे जाने के बाद यहाँ पे करंट रीजन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जिस सेल के ऊपर हमने क्लिक किया था वो एरिया यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे अगली शीट ओपन करेंगे करंट एरे। तो करंट एरे को समझने के लिए हम क्या करेंगे, पहले यहाँ पे एक टेबल बनाएंगे। तो टेबल कैसे बनाया जाता है ये हम यहाँ पे सीखेंगे। यहाँ पे टू लिखा, इसके नीचे वन लिखा, इसके नीचे यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे। तो फार्मूला कैसे लगाया जाता है इसको मल्टीप्लाई करने का, यहाँ पे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे क्लिक किया, ए थ्री आ गया ये। इसके बाद मल्टीप्लाई साइन ये लिखा, मल्टीप्लाई लिखने के बाद यहाँ पे वन पे क्लिक किया, ये देखो ये आ गया, ए फोर आ गया। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे, ये एंटर प्रेस किया, ये टू यहाँ पे आ जाएगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई हुआ और यहाँ पे टू आ गया। अब यहाँ पे टेन तक यहाँ पे काउंटिंग लिखेंगे, तो इसको लिखने के लिए यहाँ पे वन लिखा, इसके बाद टू लिखा, तो इसके बाद इन सभी को सेलेक्ट किया और यहाँ पे इसको ड्रैग किया। ये देखो यहाँ पे टेन तक ये काउंटिंग लिखी। लिखने के बाद इसके बाद यहाँ पे यहाँ पे काउंटिंग लिखेंगे। काउंटिंग लिखने के लिए यहाँ पे टू लिखा, इसके बाद थ्री लिखा, इसके बाद अगर टेन तक जाना है यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया और यहाँ से इसको आगे ड्रैग किया, ये टेन तक ले गए, ये टेन तक हमने यहाँ पे काउंटिंग लिखी। इसके बाद क्या करेंगे, हम इन सभी को सिलेक्ट करेंगे। ये सिलेक्ट करने के बाद डेटा टैब पे जाएंगे। डेटा टैब पे जाने के बाद what if analysis यहाँ पे जाएंगे, इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे और जो लास्ट ऑप्शन है वो है डेटा टेबल, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये डेटा टेबल डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे दिया गया है row input cell. Row input cell यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ए थ्री ये आ जाएगा। इसके बाद नीचे दिया गया है कॉलम इनपुट सेल, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाएगा ए फोर। इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जितना भी है ये टेबल बन के यहाँ पे आ जाएगा।
तो टेबल बनने के बाद अब हम यहाँ पे देखना चाहते हैं कि करंट एरे कौन सा है। तो करंट एरे को देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे Home Tab पे जाएंगे और यहाँ पे Editing ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे find and select पे जाएंगे। इसके बाद go to special, go to special के बाद यहाँ पे go to special ये ओपन हो जाएगा। यहाँ पे हम क्या करेंगे, करंट एरे यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैसेज शो कर रहा है कि यहाँ पे कोई भी सेल फोन नहीं है। तो करंट एरे को देखने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद इसको हम सेलेक्ट नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, ये जो बीच वाले जितने भी यहाँ पे सेल है, किसी भी सेल की यहाँ पे किसी भी वैल्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे सपोज़ करो हमने इस सेल के ऊपर क्लिक किया, इस सेल के ऊपर क्लिक किया। अब हम यहाँ पे करंट एरे देखेंगे। तो देखने के लिए हम फिर यहाँ पे जाएंगे, find and select के मोर बटन पे क्लिक करेंगे, go to special पे क्लिक करेंगे। Go to special को ओपन करने के बाद यहाँ पे हम करंट एरे पे क्लिक करेंगे। करंट एरे पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। तो ये देखो, ये करंट एरे यहाँ पे बता देगा कि ये जो है इतने इतना एरिया ये करंट एरे है। तो इस तरह से हम यहाँ पे करंट एरे को देख सकते हैं कि हमने कहाँ कहाँ पे करंट एरे लगाया हुआ है। इसके बाद हम अगली शीट पे जाएंगे। अगली शीट ऑब्जेक्ट पे क्लिक करेंगे। कभी-कभी हमारी जो excel शीट होती है जो कि बहुत ही बड़ी होती है, उसमें बहुत ज़्यादा ऑब्जेक्ट बने होते हैं। तो उन ऑब्जेक्ट को एक साथ हाईलाइट करने के लिए हम क्या करेंगे, go to special फंक्शन का यूज़ करेंगे। जैसे ये देखो, यहाँ पे हमने टेक्स्ट भी लिखा हुआ है, यहाँ भी टेक्स्ट लिखा हुआ है और बीच में यहाँ पे हमने ऑब्जेक्ट बनाए हुए हैं। ये फोर ऑब्जेक्ट है यहाँ पे बनाए हुए। तो इन फोर ऑब्जेक्ट्स को एक साथ सेलेक्ट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे go to special पे जाएंगे। यहाँ पे go to special पे क्लिक किया। Go to special पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये जो दिया गया है ऑब्जेक्ट्स चेक करेंगे। चेक करने के बाद ओके पे जब हम क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा, जितने भी excel शीट में ऑब्जेक्ट्स होंगे वो सभी हाईलाइट हो जाएंगे। ये देखो ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो जितने भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट बने थे, ये ये देखो ये भी हाईलाइट हो गया है, ये भी हाईलाइट हो गया है, ये भी और ये भी। और यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा था वो यहाँ पे हाईलाइट नहीं हुआ। ये देखो ये टेक्स्ट लिखा था, ये लिखा था, यहाँ पे हाईलाइट नहीं हुआ। लेकिन जितने ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे इंसर्ट किए थे excel शीट में वो सभी हाईलाइट हो गए। अब हम इन सभी ऑब्जेक्ट को अगर कहीं पे ले जाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो सभी एक साथ जा रहे हैं। ये कहीं भी रखना है इनको, जैसे ये नीचे रखना है या ऊपर रखना है या सेंटर में करना है, तो हम सभी ऑब्जेक्ट को एक साथ ही यहाँ पे मूव करवा सकते हैं कि ये कहाँ पे रखने हैं।
अगर हम ये सभी ऑब्जेक्ट को डिलीट करना चाहते हैं तो हम डिलीट भी कर सकते हैं। इसके लिए डिलीट की प्रेस करेंगे तो ये देखो जितने भी ऑब्जेक्ट यहाँ पे बने थे वो सभी यहाँ पे डिलीट हो गए। इसके बाद इसको अंडू करेंगे, ये अंडू किया, ये वापस आ जाएंगे। तो इस तरह से एक्सेल शीट में जितने भी ऑब्जेक्ट होते हैं उनको हम go to special फंक्शन के ज़रिए हाईलाइट करवा सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने go to special के फंक्शंस के बारे में जाना। अगले फंक्शंस को हम अगली वीडियो में जानेंगे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।